हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 10th का फर्स्ट चैप्टर का Practice Set 1.2। Practice Set 1.2 पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए ताकि आपको ये लेक्चर भी अच्छे से समझ में आ जाए। आज हम करेंगे क्वेश्चन 2 का थर्ड क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन मैं एक नए मेथड से सॉल्व करूंगा जिससे आपको सोल्यूशन निकालना और ईजी हो जाएगा। पहला मेथड भी ईजी था, ये थोड़ा और ईजी है। हम लोग इसमें क्या करेंगे, ये दो इक्वेशंस के हम लोग टेबल बनाते थे ना, अब टेबल बनाने के पहले हम लोग ये दोनों इक्वेशन में y को एक साइड पे कर देंगे और x वाला टर्म दूसरी साइड पे कर देंगे। ठीक है, कैसे देखो यहाँ पे ये x plus y equal to zero है ना, यहाँ पे x plus y equal to zero में कैसे कर सकते हैं, देखो ऐसे लिख दिया। अब y को इधर ही रहने दिया, ठीक है, देखो y का साइन पॉजिटिव है इसलिए उसको इधर ही रहने दिया, x को उधर भेज दो, x वहां जाके क्या बन जाएगा, ऐसे आएगा zero minus x. Zero minus x क्या होता है, माइनस एक्स, तो इसको मैं डायरेक्टली माइनस एक्स लिख रहा हूं, ठीक है, एक ही स्टेप में। नहीं समझ रहा तो रहने दो पहले का स्टेप, ऐसे लिख के फिर ऐसे लिख दो इक्वल टू माइनस एक्स। अब हम लोग ये वाला इक्वेशन यूज करके टेबल बनाएंगे। कैसे आएगा टेबल देखो, तो यहाँ पे लेट्स से मैंने पहले x ले लिया 1, देखो यहाँ पे x के जगह पे 1 आ गया तो y इक्वल टू क्या है, माइनस वन, तो मुझे y का वैल्यू क्या मिल गया, मुझे y का वैल्यू मिल गया माइनस वन। अभी x को 2 ले लो, अगर x को मैं 2 लेता हूं तो क्या मिलेगा, x के जगह पे 2 डाला, y इक्वल टू माइनस टू आ गया, तो मैंने y के जगह पे माइनस टू लिख दिया। ठीक है, अब मैंने x के जगह पे लेट्स से 3 ले लिया, ठीक है, यहाँ पे 3 ले लिया तो क्या मिलेगा, x के जगह पे 3 आएगा, y इक्वल टू माइनस थ्री, तो यहाँ आ जाएगा माइनस थ्री। ओके, अब लेट्स से मैंने x के जगह पे नेगेटिव माइनस वन लिया, यहाँ पे क्या होगा, x के जगह पे आ जाएगा माइनस वन, ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो मुझे मिलेगा यहाँ पे प्लस वन, ठीक है, प्लस वन, तो y की वैल्यू क्या आ गई, प्लस वन, तो y के जगह पे लिख देंगे प्लस वन। प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पे अलग से आया इसलिए मैं लिख रहा हूँ। तो आपको कोऑर्डिनेट्स क्या मिल गए, आपको कोऑर्डिनेट्स मिले one minus one, two minus two, three minus three and minus one one. Okay, तो ये कोऑर्डिनेट्स हम लोग ग्राफ पेपर पे प्लॉट करेंगे और ये वाला लाइन बना देंगे। सिंपल है। अब ये two x minus y equal to nine को सॉल्व करते हैं, कैसे आएगा इक्वेशन, देखो यहाँ पे ये two x minus y equal to nine मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया। माइनस वाई है इसलिए माइनस वाई को उस तरफ भेजा तो प्लस वाई बन जाएगा। प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है ना, अगर प्लस है तो सिर्फ ऐसे ही लिख दिया। और ये नाइन को इस तरफ लेके आया तो यहाँ पे प्लस नाइन था, इस तरफ आके माइनस नाइन बन जाएगा। तो मुझे y का वैल्यू मिला टू एक्स माइनस नाइन। पहले y लिख दो equal to two x minus nine, सिर्फ इसको इधर उल्टा लिख दिया है ना, पहले y लिख दिया equal to two x minus nine. तो मुझे फिर से y का value in terms of x मिल गया। अब मैं हर जगह x का वैल्यू अज्यूम करूंगा और y का वैल्यू निकालूंगा। कैसे आएगा टेबल देखो यहाँ पे। अब लेट्स से मैं x का वैल्यू ले लेता हूँ टू, तो अगर x को टू लिया तो यहाँ पे देखो x की जगह पे टू सब्स्टिट्यूट करो, इसको सॉल्व करते हैं कैसे आएगा, y equal to two x minus nine, ऐसे किया था हमने। X का वैल्यू क्या लिया हमने टू, देखो यहाँ पे x की जगह पे टू डाला है ना, टू टू ज़ार फोर, ये माइनस नाइन ऐसे ही फोर माइनस नाइन आ जाएगा माइनस फाइव। तो मुझे y का वैल्यू क्या मिल गया माइनस फाइव, तो यहाँ पे y के जगह पे लिख दो माइनस फाइव, ठीक है। वैसे ही अब नेक्स्ट आप x का वैल्यू ले लो थ्री, तो x के जगह पे यहाँ पे क्या आ जाएगा, x के जगह पे आ जाएगा थ्री। फिर मुझे यहाँ पे टू थ्री ज़ा क्या मिलेगा, टू थ्री ज़ा मिलेगा six, and six minus nine क्या आ जाएगा, सिक्स माइनस नाइन आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा माइनस थ्री। आया समझ में? लेट्स से मैं x का वैल्यू लेता हूँ फोर, तो x का वैल्यू फोर लिया तो सब चेंज होगा, क्या आ जाएगा, x के जगह पे सबसे पहले आ जाएगा फोर, टू फोर ज़ार क्या होता है एट, एट माइनस नाइन हो जाएगा माइनस वन, तो मुझे y का वैल्यू मिल गया माइनस वन। X का वैल्यू फाइव लेके देखते हैं अभी, लेट्स से फाइव लिया, फिर से देखो ये सब चेंज होगा, x के जगह पे आ जाएगा फाइव, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया फाइव, टू फाइव ज़ार हो जाएगा टेन, टेन माइनस नाइन आ जाएगा वन, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया वन। ऐसे करके मुझे पूरा टेबल मिल गया। तो ये वैल्यूज नीचे लिख दो, क्या क्या आ जाएगा यहाँ पे, two minus five, three minus three, four minus one and five one. पहले x लिखते हैं फिर y लिखते हैं, देखो x कॉमा वाई। तो आपको ये चार पॉइंट्स प्लॉट करने हैं, फिर ये चार पॉइंट्स प्लॉट करने हैं, इनका एक लाइन बनेगा, इनका एक लाइन बनेगा, दोनों जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे वो इसका सोल्यूशन होगा। ऐसे ही फाइंड करते थे ना ग्राफिकली, आया समझ में? तो इसकी लाइन बना दो, पहले इसकी बना लेता हूँ लाइन, ठीक है। One minus one, two minus two, three minus three, minus one one, कैसे आएगी लाइन? तो मैंने ग्राफ पेपर ले लिया और उसके ऊपर ये चार पॉइंट्स प्लॉट कर दिए। चार पॉइंट्स कौन से थे, यहाँ पे टेबल बना के बताऊं क्या आपको, ये थे ना वन कॉमा माइनस वन, देखो यहाँ पे इसमें वन आएगा एक्स एक्सिस पे एंड माइनस वन आएगा वाई एक्सिस पे, दोनों कहाँ पे मिल रहे हैं, इधर। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है, टू कॉमा माइनस टू, तो एक्स एक्सिस पे टू इधर है, पहला जो पॉइंट है वो एक्स होता है हमेशा, तो टू, और वाई एक्सिस का माइनस टू इधर है, तो दोनों यहाँ पे मिलेंगे, तो ये वाला पॉइंट आ जाएगा। वैसे ही थ्री कॉमा माइनस थ्री, अब ये फोर्थ वाला देखो माइनस वन, मतलब पहला एक्स माइनस वन है, एक्स पे देखो माइनस वन का है इधर। फिर दूसरा पॉइंट है प्लस वन, वो वाई पे होता है ना हमेशा दूसरा पॉइंट, तो वो यहाँ पे, दोनों यहाँ पे मिलेंगे, ये वाला पॉइंट। तो मुझे चार पॉइंट मिल गए, चारों को ज्वाइन करके या चारों के थ्रू पास होता हुआ एक लाइन बनाना, बना दो जल्दी से। तो ये यहाँ पे बन गई मेरी पहली लाइन, उसका नाम है x plus y equal to zero. बच्चों हमने जो y equal to minus x solve करने के लिए निकाला था वो यहाँ पे मत लिखना, जो क्वेश्चन में इक्वेशन दिया x plus y equal to zero वही लिखना। ये टेबल बनाने के लिए मैंने इक्वेशन को थोड़ा चेंज किया था ना, वो सिर्फ हमारे लिए है। क्वेश्चन में जब हम आंसर लिखेंगे तो यही लिखेंगे x plus y equal to zero, ठीक है। सोल्यूशन में आप मेथड लिखते हैं तब आप बता सकते हैं y equal to minus x. जो मैंने ये वाला पार्ट बताया था ना, x plus y equal to zero को मैंने y equal to minus x बनाया था, वो यहाँ पे लिख सकते हो, लेकिन ग्राफ पेपर में इक्वेशन का नाम x plus y equal to zero ही लिखना, ठीक है। तो हमारा ये टेबल बन गया। अब ये वाला टेबल बनाना है, ये चार वैल्यूज है, प्लॉट करते हैं इसको। तो इसमें ये वैल्यूज प्लॉट करनी है, टू कॉमा माइनस फाइव, देखो टू ये रहा, एक्स पे आएगा ना, पहला वैल्यू एक्स होता है देखो यहाँ पे, एंड सेकंड वैल्यू वाई होता है, तो टू यहाँ पे आएगा, वाई माइनस फाइव यहाँ पे आएगा, दोनों यहाँ पे मिलते हैं, तो ये वाला पॉइंट आएगा टू माइनस फाइव। वैसे ही प्लॉट कर देंगे बाकी सारे पॉइंट्स। तो ये आ जाएंगे अपने चार पॉइंट, टू कॉमा माइनस फाइव, फिर three comma minus three already plotted है यहाँ पे, फोर कॉमा माइनस वन यहाँ पे प्लॉट कर दिया, and five comma one, five इधर वन इधर, ठीक है, ये प्लॉट कर दिया। अब ये चारों पॉइंट को ज्वाइन करता हुआ एक लाइन बनाओ, तो ये दूसरा लाइन मैंने बना दिया, two x minus y equal to nine. दोनों लाइन कहाँ पे मिल रहे हैं, ये वाले पॉइंट पे, वो वाले पॉइंट का वैल्यू क्या है, थ्री कॉमा माइनस थ्री। दोनों लाइंस यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मतलब ये थ्री कॉमा माइनस थ्री इसका सोल्यूशन है। क्यों सोल्यूशन है, because three comma minus three में सब्स्टिट्यूट करूंगा तो इधर भी सेटिस्फाई होता है, ये लाइन पे भी और ये लाइन पे भी, है ना। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमेशा सोल्यूशन होता है। तो इसका आंसर कैसे लिख देंगे, three comma minus three is the solution to the above equation. एक बार पूरा ग्राफ अच्छे से देखो, हम लोग यहाँ पे स्केल लिख देते थे one centimetre equal to one unit on both axis, और फिर ये ग्राफ बना देते थे। ओके, आया समझ में? ऐसे लिख देंगे, the lines x plus y equal to zero and two x minus y equal to nine intersect at three comma minus three. Therefore, x comma y equal to three comma minus three is the solution. Okay, video pause करो, खुद के ग्राफ पेपर पे जल्दी से बना दो ये, बिना ग्राफ पेपर में प्रैक्टिस किए आगे नहीं बढ़ना है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फोर्थ वाला क्वेश्चन खुद से ट्राई करना है। पहले हम लोग इक्वेशन को चेंज करेंगे, क्या दिया है three x minus y equal to two, तो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे, three x minus y equal to two, therefore three x, ये माइनस वाई को उधर भेज दो और ये टू को यहाँ पे लेके आओ, तो टू माइनस टू बन जाएगा और माइनस वाई वहाँ जाके प्लस वाई बन जाएगा। तो मुझे क्या मिला, y equal to three x minus two, तो मैं इसको ऐसे लिख दूंगा y equal to three x minus two, ठीक है। वैसे ही मेरे पास सेकंड इक्वेशन क्या है, देखो two x minus y equal to three, तो यहाँ पे लिख दिया two x minus y equal to three, therefore two x minus three equal to y. क्या किया मैंने, माइनस वाई को उधर भेजा तो प्लस वाई बन गया, प्लस थ्री है ना यहाँ पे, इसको इधर लेके आया तो माइनस थ्री बन गया। क्या मिला, y equal to two x minus three, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ therefore y equal to two x minus three. ये आ गया इक्वेशन, इसको सॉल्व करेंगे। आप टेबल जब खुद से बनाएंगे तो आपको ऐसा एक टेबल मिल जाएगा, x की वैल्यूज़ लेते जाना और इसमें सब्स्टिट्यूट करके y का वैल्यू निकाल के यहाँ पे लिख देना। फिर x zero y minus two ऐसे लिख लिख के चार वैल्यूज़ बना के आपको इस ग्राफ को प्लॉट करना है। सिमिलरली इसमें भी आपको चार वैल्यूज़ लेनी है और चार पॉइंट्स निकलेंगे, इनको ज्वाइन करके लाइन बनाना। ये दोनों लाइन जहाँ पे भी इंटरसेक्ट करेंगी वो ये इक्वेशंस का सोल्यूशन होगा, ठीक है। तो अब मैं पूरा ग्राफ पहले से ही बना रहा हूँ। अगर आपकी वैल्यूज़ अलग आ रही है, ठीक है, तो आपका दोनों वैल्यू अलग होगा, शायद आंसर गलत नहीं मिलेगा आपको, देख लेना। अगर आपने इक्वेशन सही तरीके से सॉल्व करके कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक नहीं करी है तो हो सकता है आपके अलग अलग पॉइंट्स आए। आपने x इक्वल टू वन लिया ही नहीं, आपने सीधा x इक्वल टू फाइव लिया तो आपको कुछ और मिलेगा यहाँ पे। ज़रूरी नहीं है कि यही चार पॉइंट्स मैं लूँ और आप भी वही ले रहे हो, आप कोई भी पॉइंट ले सकते हो, लेकिन जो लाइन बनेगी ना वही लाइन आपकी भी बननी चाहिए, ठीक है। और दोनों का सोल्यूशन, ये दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो आंसर भी सेम आना चाहिए। दोनों लाइन एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी, मेरी और आपकी सेम पॉइंट पे आएगी, लेकिन ये चार पॉइंट आपके भी अलग हो सकते हैं, मेरे भी अलग हो सकते हैं। प्लॉट करते हैं इसको। तो मैंने यहाँ पे दोनों लाइंस प्लॉट कर दी, three x minus y equal to two and two x minus y equal to three. दोनों लाइंस प्लॉट करने के बाद देखो लाल वाली जो है वो two x minus y equal to three है एंड ब्लू वाली three x minus y equal to two है। दोनों ये पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं और ये पॉइंट है minus one comma minus five. तो जहाँ पे भी ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो ये दोनों लाइंस का सोल्यूशन हो गया। लाइंस माने इक्वेशंस। तो इसका फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे, एक बार आपको अगर पूरा ग्राफ पेपर देखना है तो देख लो। ऐसे आ रहे हैं लाइंस, आपने कोई भी पॉइंट्स लिए होंगे, लाइंस आपकी ऐसे ही आएगी और यही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी, minus one comma minus five. Okay, तो सोल्यूशन कैसे लिखेंगे इसका, ऐसे आ जाएगा सोल्यूशन।
ठीक है, पूरा हमने सॉल्व किया है, graph बनाया और हमको पता चला कि ये पॉइंट पे लोग दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो ये आ गया इसका सोल्यूशन। डन। Video पॉज करके देख लो एक बार। नेक्स्ट करते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। इसमें फर्स्ट इक्वेशन दिया है three x minus four y equal to minus seven. मैंने आपको बताया था हमको y एक जगह पे रखना है, उसको ऐसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा देखो, पहले मैं इक्वेशन कॉपी कर रहा हूँ, three x minus four y equal to minus seven, therefore three x plus seven equal to four y. ये माइनस फोर वाई को वहाँ भेजा तो प्लस फोर वाई हो जाएगा ना, देखो माइनस फोर वाई वहाँ जाके प्लस फोर वाई बन गया एंड ये माइनस सेवन इस तरफ आके प्लस सेवन बन गया। ठीक है, अब मुझे फोर वाई का वैल्यू मिल गया तो मैं क्या लिख सकता हूँ, therefore four y is equal to three x plus seven, therefore y का वैल्यू क्या आएगा, देखो ये फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा y equal to three x plus seven the whole upon four. आया समझ में? अब मैंने इसको y के फॉर्म में ले लिया, x का एक वैल्यू लूंगा, फिर वो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने के बाद y का क्या वैल्यू आता है वो निकालेंगे। वैसे इसका क्या आएगा आपको देखो, five x minus two y equal to zero का, five x minus two y equal to zero, ये वाला इक्वेशन यहाँ पे लिख दिया, माइनस टू वाई को उस तरफ भेज दिया तो बन जाएगा प्लस टू वाई, तो मुझे मिला five x equal to two y. मुझे टू वाई लेफ्ट में लिखना है तो पहले मैंने टू वाई लिख दिया इक्वल टू फाइव एक्स, इसको उल्टा कर दिया, ठीक है, पहले टू वाई लिखा फिर फाइव एक्स लिखा, इक्वल है ना, किसी को भी कहीं पे भी लिख सकते हैं। फिर मुझे y का वैल्यू चाहिए तो ये टू वाई से मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहां जाके टू डिवाइड होगा, तो टू यहाँ पे नीचे आके डिवाइड हो गया, तो y का वैल्यू आया five upon two into x. अभी टेबल बनाते हैं, टेबल में x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे और फिर y निकालेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास y का वैल्यू है three x plus seven upon four. अब मैं x का वैल्यू ऐसा सब्स्टिट्यूट करने को ट्राई करूंगा ताकि मुझे फ्रैक्शन ना मिले। लेट्स से अगर मैं वन करता हूँ तो x की जगह पे वन डाला तो क्या आएगा, three into one three plus seven आ जाएगा, three plus seven ten, ten divide by four करूंगा तो मुझे टू पॉइंट फाइव आएगा। मैं ट्राई करता हूँ कि हम लोग फ्रैक्शन ना लाए, इसलिए मैं x को ऐसे सब्स्टिट्यूट करूंगा कि मुझे ऐसे वैल्यूज मिले यहाँ पे जो फोर से डिवीजन हो सके। लेट्स से x को मैंने थ्री सब्स्टिट्यूट किया तो three three ज़ार nine plus seven, nine plus seven मिल जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन डिवाइड बाय फोर आपको आ जाएगा फोर। तो लेट्स से मैंने x को सब्स्टिट्यूट किया थ्री तो मुझे y का वैल्यू मिला फोर। एक बार चेक करना है तो देख लो कैसे आया, y equal to three x plus seven upon four, x के जगह पे मैंने सब्स्टिट्यूट किया थ्री तो ये x हटा दिया मैंने और वहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया थ्री, थर्टी थ्री मत लिख देना, थ्री इंटू थ्री हो जाता है नाइन प्लस सेवन ऐसे का ऐसा, बाद में नीचे फोर, नाइन प्लस सेवन हो जाएगा sixteen upon four, four one ज़ार फोर फोर ज़ार, फोर अपॉन वन क्या हो जाएगा, फोर अपॉन वन आ जाएगा फोर। तो y का वैल्यू आपको मिल गया फोर।
आया समझ में? मैंने x को थ्री लिया तो मुझे y फोर मिल गया। ऐसे ही सारी वैल्यूज हम लोग ट्राई करेंगे। लेट्स से मैं x को माइनस वन सब्सटीट्यूट करता हूँ। X के जगह पे माइनस वन डाला तो आएगा three into minus one, minus three plus seven, minus three plus seven हो जाएगा कितना, four, and four divide by four हो जाएगा वन। ठीक है, तो मैं x को माइनस वन सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ और x को जब माइनस वन करूंगा तो मुझे y का वैल्यू वन मिल रहा है। आया समझ में? नेक्स्ट वैल्यू मैं सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ, लेट्स से मैंने किया माइनस फाइव, तो x के जगह पे आपको माइनस फाइव डालना है। तो ये वाले क्वेश्चन में देख लेते हैं कैसे आएगा। देखो x के जगह पे माइनस फाइव, तो क्या मिलेगा मुझे, माइनस फाइव इंटू थ्री मुझे मिलेगा minus fifteen, minus fifteen plus seven कितना होगा, माइनस फिफ्टीन प्लस सेवन आपको मिलेगा minus eight upon four. Cut करो, फोर वन ज़ार फोर टू ज़ार, तो आया आंसर माइनस टू, है ना, minus two upon one minus two आएगा। तो जब मैंने x के जगह पे माइनस फाइव डाला तो y का वैल्यू क्या आया, माइनस टू। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माइनस टू। अब यहाँ पे अगर मैं सिक्स डालूंगा तो क्या होगा, three into six eighteen plus seven twenty five divide by four, decimal में आ रहा है। ट्राई करते हैं कि डेसिमल ना आए। लेट्स से मैं x के जगह पे सेवन सब्सटीट्यूट करूंगा, three seven ज़ार twenty one, twenty one plus seven twenty eight, ठीक है, ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड करूंगा तो आएगा सेवन। तो अगर मैंने x के जगह पे सेवन डाला तो y भी मुझे सेवन आ रहा है। देखो यहाँ पे अगर आपको चेक करना है तो ये माइनस फाइव के जगह पे मैंने डाल दिया सेवन, क्या मिला, three into seven twenty one, twenty one plus seven आ जाएगा twenty eight, four one ज़ार फोर सेवन ज़ार, सेवन अपॉन वन क्या हो जाएगा सेवन। तो मैंने x के जगह पे सेवन डाला तो y भी मुझे सेवन मिल गया। ठीक है, तो यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट कर दूंगा ये वैल्यूज। नीचे क्या आ जाएगा थ्री कॉमा फोर, बिकॉज पहला वैल्यू x का होता है, सेकंड वैल्यू y का। देखो x कॉमा वाई, यहाँ मिल जाएगा minus one one, minus five minus two and seven comma seven. हम लोग ये लाइन प्लॉट कर देंगे। हमारे पास ये लाइन के लिए चार पॉइंट्स हैं। लाइन का नाम क्या है, लाइन का नाम है three x minus four y equal to minus seven. अब ये वाले के लिए टेबल बनाते हैं, कैसा आएगा टेबल, इसमें इक्वेशन क्या बन रहा है, y equal to five upon two x. तो मैंने यहाँ पे लिख दिया x के जगह पे जीरो सब्सटीट्यूट करो, यहाँ पे जीरो डाल दिया तो five upon two multiplied by zero क्या आएगा, मल्टीप्लाई करके आंसर जीरो ही आएगा, तो y का वैल्यू मुझे क्या आ जाएगा जीरो। तो इधर मैंने लिख दिया जीरो।
ठीक है, अब मैं x के जगह पे टू सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे टू डालो तो क्या मिलेगा मुझे, फाइव अपॉन टू और x के जगह पे आ जाएगा टू। बच्चों ऐसा लिखा है मतलब मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो टू वन ज़ार टू वन ज़ार कट हो गया, क्या बचा, फाइव वन ज़ार five, five divide by one is five. तो मुझे यहाँ पे आंसर आ जाता है फाइव। ऐसे ही कर करके आपको सारे वैल्यूज़ निकालने हैं। अब नेक्स्ट मैं x के जगह पे माइनस टू ले रहा हूँ, तो देखो यहाँ पे माइनस टू लेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, यहाँ पे five by two x, x के जगह पे यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू, फिर से कट करो टू वन ज़ार टू वन ज़ार, five multiplied by minus one आ जाएगा माइनस फाइव। सिंपल है, है ना सिंपल। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रहा हूँ x equal to one. अगर x equal to one लेंगे तो क्या आएगा, five by two multiplied by one which will be five point two, five point two होता है टू पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे मुझे मिला टू पॉइंट फाइव। फर्क नहीं पड़ता, डेसिमल से डरो मत, जब तक पॉइंट फाइव है या पॉइंट टू फाइव है graph पेपर पे आप इजीली प्लॉट कर सकते हो। तो क्या क्या आएगा इसका वैल्यूज, यहाँ पे लिख दो जीरो कॉमा जीरो, वैसे ही टू कॉमा फाइव एंड बाकी दो वैल्यूज ऐसे आ जाएंगे, ठीक है। अभी ये दोनों टेबल हम लोग प्लॉट करेंगे। ये वन कॉमा टू पॉइंट फाइव थोड़ा डिफरेंट है इसलिए उसमें ज़्यादा ध्यान देना, बाकी सब तो एकदम ईजी है प्लॉट करना। ये हम लोगों ने बहुत ही सोच समझ के वैल्यू सिलेक्ट करी है, कम से कम डेसिमल में आंसर आए वैसे वैल्यू सिलेक्ट करिए। आप डेसिमल का आंसर लेते भी हैं तो ट्राई कीजिए कि पॉइंट टू फाइव या पॉइंट फाइव ऐसा ही सिलेक्ट करें, ठीक है। तो ये वन टू पॉइंट फाइव कैसे प्लॉट किया देखो ज़रा, ऐसे आएगा ना, वन कॉमा टू पॉइंट फाइव। देखो वन मतलब एक्स पे वन एंड टू पॉइंट फाइव मतलब टू और थ्री के एग्जैक्ट बीच में, यहाँ पे दोनों कहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, इधर ये पॉइंट पे, ठीक है। तो मैंने ऐसे पूरा लाइन दोनों प्लॉट कर दिया, ये दोनों लाइन आपका इंटरसेक्ट भी कर रहा है यही वाले पॉइंट पे वन कॉमा टू पॉइंट फाइव। अगर ये वन कॉमा टू पॉइंट फाइव पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं मतलब इसका सोल्यूशन वन कॉमा टू पॉइंट फाइव है। लाइन कैसे प्लॉट किया, चार पॉइंट्स प्लॉट करके, minus five minus two minus one one three four and seven seven. ये कौन सा लाइन है, three x minus four y equal to minus seven. और फिर ये वाला लाइन कैसे प्लॉट किया, देखो माइनस टू माइनस फाइव, फिर जीरो जीरो, फिर one two point five and two five, ये चारों पॉइंट को ज्वाइन करके ये वाला लाइन प्लॉट कर दिया, five x minus two y equal to zero. दोनों लाइन एक दूसरे से यहाँ पे मिल रहे हैं, वो पॉइंट कौन सा है, वन कॉमा टू पॉइंट फाइव। तो वन कॉमा टू पॉइंट फाइव इसका सोल्यूशन हो गया। तो फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे, the lines three x minus four y equal to minus seven and five x minus two y equal to zero, ये दोनों लाइन्स देखो क्वेश्चन में दिया था, इंटरसेक्ट एट वन कॉमा टू पॉइंट फाइव, ये हम लोगों को graph में से पता चला। Therefore x comma y equal to one comma two point five is the solution. ये वन कॉमा टू पॉइंट फाइव जो था वही सोल्यूशन है। ओके, वीडियो पॉज करके देख लो एक बार, इसके बाद इसका graph दिखाता हूँ, वो भी एक बार अच्छे से देख लो। बच्चों ये चार पॉइंट्स हो सकता है आपके अलग हो, मेरे अलग हो, लेकिन फाइनल आंसर हमेशा सेम आएगा।
देख लो graph एक बार, five x minus two y equal to zero एक ऐसा लाइन आया है and three x minus four y equal to minus seven ऐसे आया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन दिया है two x minus three y equal to four and three y minus x equal to four. दो इक्वेशंस दिए हैं, आपको दोनों इक्वेशन सॉल्व करने हैं, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। कैसे? ग्राफिकली। तो आपको एक्स की कोई रैंडम वैल्यू लेनी पड़ेगी, उसके ऊपर से वाई आएगा, graph पे प्लॉट करना है एंड लाइंस बनानी है, दोनों लाइन जहां पे इंटरसेक्ट करेगी वो इसका सोल्यूशन होगा। हमने ऐसे पांच क्वेश्चंस ऑलरेडी सॉल्व कर लिए हैं क्वेश्चन नंबर टू में ही, तो हम लोग ये क्वेश्चन थोड़ा फास्ट करेंगे। कैसे सॉल्व किया इसको? ये सेम इक्वेशन ऊपर से यहाँ पे कॉपी किया, फिर माइनस थ्री वाई को उस तरफ भेजा तो प्लस थ्री वाई हो गया, एंड ये प्लस फोर को इस तरफ लेके आया तो माइनस फोर हो गया। Two x minus four equal to three y को मैं ऐसे लिख सकता हूँ उल्टा, three y equal to two x minus four. पहले वाई वाला पार्ट लिखा, अब ये थ्री वाई मतलब थ्री मल्टीप्लाइड बाय वाई, तो अगर मैं थ्री को उधर भेजूंगा तो वो डिवाइड होगा, तो मुझे मिलेगा two x minus four divide by three. वैसे ये वाला इक्वेशन करो, three y minus x equal to four, इसमें क्या करेंगे हम लोग, थ्री वाई को यहाँ पे रखेंगे, माइनस एक्स को उस तरफ भेज दो तो वो बन जाएगा प्लस एक्स, तो आ जाएगा प्लस एक्स प्लस फोर, ये प्लस फोर ऑलरेडी था वहाँ पे, ठीक है। अब थ्री वाई मतलब three multiplied by y, three को वहाँ भेजूंगा तो इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाके डिवाइड होगा, तो मुझे डिवाइड बाय थ्री मिल जाएगा। अब मुझे y की वैल्यूज मिल गई दोनों जगह। अब x की कोई एक रैंडम वैल्यू सिलेक्ट करके हम लोग इसका टेबल बना देंगे। जल्दी से बना लो टेबल। अब ये टेबल में आपको मैं एक दो वैल्यूज लेके बताता हूँ। लेट्स से मैंने x इक्वल टू वन लिया, ठीक है, इसमें x इक्वल टू वन लेंगे तो प्रॉब्लम क्या आएगा, देखो x इक्वल टू वन लिया तो यहाँ पे x के जगह पे वन डालना है, तो क्या आएगा, y equal to two x minus four upon three ऐसे है। यहाँ पे x के जगह पे वन डाला तो मुझे मिलेगा two into one minus four upon three. ये देखो यहाँ पे x के जगह पे वन डाल दिया, ठीक है। टू वन ज़ार क्या होता है, टू वन ज़ार आ जाएगा टू माइनस फोर तो ऐसे ही रहेगा अपॉन थ्री, ये बाकी सब सेम है, सिर्फ ये चेंज हो रहा है, ठीक है। टू माइनस फोर क्या होता है, टू माइनस फोर होता है माइनस टू अपॉन थ्री। अब ये माइनस टू अपॉन थ्री को graph पेपर पे प्लॉट करेंगे ना तो डिफिकल्टी होगी, इसलिए हम लोग वन वैल्यू ही नहीं लेंगे एक्स का, हम लोग ऐसा वैल्यू लेंगे कि इधर जो भी है वो थ्री से डिविजिबल आए, ठीक है। तो हम लोग एक्स को क्या ले सकते हैं, देखो अगर एक्स को टू लिया तो क्या आ जाएगा, two two jar four, four minus four zero, मतलब अगर मैं एक्स टू ले रहा हूँ तो यहाँ पे zero divide by three, zero divide by three zero, तो वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा, वाई का वैल्यू आ जाएगा जीरो। तो हम लोग एक्स का वैल्यू पहले लेते हैं टू, तो वाई का वैल्यू मुझे मिला जीरो। आया समझ में? सिंपल है ना, एकदम ही सिंपल है। अभी एक्स की जगह पे ऐसा वैल्यू लो जिससे आपको डेसिमल ना आए, क्या आएगा, लेट्स से मैं x equal to minus one लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे x equal to minus one लिया तो क्या आ जाएगा, ये जहाँ पे भी x है उसके जगह पे माइनस वन आ जाएगा। टू इंटू माइनस वन क्या होगा, माइनस टू ना, two into minus one minus two, minus two minus four, minus two minus four हो जाएगा माइनस सिक्स। अब माइनस सिक्स अपॉन थ्री कैसे सॉल्व करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, क्या आया आपको मिला माइनस टू। ये क्या है, ये है y का वैल्यू। तो अगर मैं x के जगह पे माइनस वन लिखूंगा तो y का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस टू। तो यहाँ पे लिख दो माइनस टू। ऐसे कर करके हम लोग ये पूरा टेबल कंप्लीट करेंगे। ऐसे आ जाएगा पूरा टेबल। अब हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। x का ऐसा वैल्यू लेंगे कि ये दोनों ऐड होके थ्री का मल्टीपल है, तो x को पहले टू ले लो तो क्या मिलेगा, two plus four six, six divide by three क्या आ जाएगा, सिक्स डिवाइड बाई थ्री आ जाएगा टू, तो y का वैल्यू मिल जाएगा टू। तो पहले मैंने x को ले लिया टू, तो मुझे y का वैल्यू भी आया टू। ठीक है, सब्स्टिट्यूट करके देखो आपको एकदम इजीली समझेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्या लेना है, माइनस वन लेके देखो, यहाँ पे अगर माइनस वन लिया तो क्या मिलेगा, माइनस वन प्लस फोर क्या आ जाएगा, थ्री मिलेगा ना, minus one plus four three, three divide by three आ जाएगा वन, तो y का वैल्यू क्या आ गया वन। x को माइनस फोर लेके देखो तो क्या मिलेगा, minus four plus four zero, zero divide by three zero, तो y का वैल्यू आ गया जीरो। आया समझ में? लेट्स से मैं x को लेता हूँ फाइव, तो क्या आ जाएगा फाइव प्लस फोर, आपको टोटल मिलेगा नाइन, नाइन डिवाइड बाय थ्री आ जाएगा थ्री, y का वैल्यू क्या आ गया थ्री। तो मैंने अगर x को फाइव लिया तो y आ गया थ्री। तो आपको पूरा टेबल मिल गया। अब ये दोनों टेबल प्लॉट करना है, दोनों टेबल प्लॉट करके दो लाइंस मिलेंगे और दोनों लाइंस जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे वो इसका सोल्यूशन होगा। कैसे आएंगे दोनों लाइंस? तो मैंने ये रेड कलर का जो है वो फर्स्ट लाइन बनाया, two x minus three y equal to four. चार पॉइंट्स कौन से थे देखो, minus one comma minus two, minus one मतलब एक्स एक्सिस पे माइनस वन ये रहा, एंड वाई एक्सिस ये वाला है उस पर माइनस टू। तो देखो ये दोनों यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं। वैसे ही टू कॉमा जीरो कहाँ पे आएगा, एक्स पे टू वाई पे जीरो, एक्स पे टू ये रहा, वाई पे जीरो यही है ना जीरो, देखो वाई पे। फिर नेक्स्ट है five comma two eight comma four, line plot कर दिया, दोनों दोनों लाइन यहाँ पे एक दूसरे से मिल रहे हैं और वो पॉइंट आ रहा है एट कॉमा फोर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन का सोल्यूशन है eight comma four. Exactly previous questions में किया था वैसे ही करना है, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। लेकिन इसमें जब हम लोग y का वैल्यू निकाल रहे हैं तो फ्रैक्शंस आ रहा था, इसलिए थोड़ा डिफिकल्टी हो रहा था। ठीक है, तो चूज करने में वैल्यू थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो इसका फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, एट कॉमा फोर। तो यहाँ पे हम लोग ऐसे लिख देंगे answer, the lines two x minus three y equal to four and three y minus x equal to four intersect at eight comma four, therefore eight comma four is the solution. पूरा सोल्यूशन देखो कैसे आएगा एक बार।
स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर इसके बाद graph बता रहा हूं इसका मैं, ऐसे आ जाएगा इसका graph. अभी के अभी ये वीडियो पॉज करके ही आपको ये क्वेश्चन आपके नोटबुक में सॉल्व करना है graph पेपर पे, तो ही आपको ये समझ में आएगा। अगर आप सोच रहे हैं सिर्फ वीडियो देखने से समझ में आ जाएगा graph कैसे बनाते हैं, तो आप गलत हैं, एग्जाम में आपसे मिस्टेक हो जाएगी, पॉइंट्स निकालने में मिस्टेक होगी, लाइन ड्रॉ करने में मिस्टेक होगी, इंटरसेक्शन पॉइंट ठीक से नहीं आएगा। बहुत ईजी है, लेकिन प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा। ठीक है, आ गया समझ में? तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसके पहले के वीडियो में मैंने Practice Set 1.2 का क्वेश्चन 1 एंड क्वेश्चन 2 का 1 एंड 2 सॉल्व करवाया था। आज के वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन 2 का 3, 4, 5 एंड 6 करवाया एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 1.2 खत्म हो गया। Practice Set 1.2 के पहले वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं ताकि आपका ये पूरा प्रैक्टिस सेट खत्म हो जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Practice Set 1.2 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल्ड सॉल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.